O A osteoarthritis and R A rheumatoid arthritis दोनों में ही जॉइंट में प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो OA में क्या होता है, जो आर्टिकुलर कार्टिलेज होती है उसका डीजनरेशन होने लगता है और यह मोस्ट कॉमन देखने को मिलती है वेट बियरिंग जॉइंट, जैसे नी जॉइंट हो गया और हिप जॉइंट हो गया। और RA क्या होता है, क्रोनिक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है और यह मोस्ट कॉमन देखने को मिलता है स्मॉल जॉइंट में, जैसे मेटाकार्पोफेलेंजियल जॉइंट हो गया, प्रोक्सिमल इंटरफेलेंजियल जॉइंट हो गया, मेटाटार्सोफेलेंजियल जॉइंट हो गया। और है ना RA में अलग अलग टाइप की डिफॉर्मिटी देखने को मिलती है, जैसे swan neck deformity, button hole deformity, cock up toe deformity, ठीक है, ये अलग अलग टाइप की डिफॉर्मिटी देखने को मिलती है। और OA क्या होता है, एसिमेट्रिकल होता है, जबकि RA सिमेट्रिकल होता है, दोनों साइड के जॉइंट अफेक्ट होंगे इसमें, ठीक है। और OA में क्या होता है, यह आफ्टर फिफ्टी ईयर के बाद में देखने को मिलता है OA, जबकि यह RA अर्ली एज में देखने को मिलता है। और OA में है ना मॉर्निंग स्टिफनेस कम टाइम के लिए रहती है, जबकि RA में मॉर्निंग स्टिफनेस ज़्यादा टाइम तक रहती है। OA में एक या एक से ज़्यादा जॉइंट का इन्वॉल्वमेंट देखने को मिल सकता है, लेकिन RA है ना इसमें मल्टीपल जॉइंट इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलता है। और OA देखो इसमें क्या होता है कि जॉइंट के बीच की कार्टिलेज है ना उसका डीजनरेशन होने लगता है, तो जब अफेक्टेड जॉइंट का एक्सरे करवाएंगे तो जॉइंट के बीच का स्पेस कम देखने को मिलेगा, तो इसे अपन इसका डायग्नोसिस कर सकते हैं। जबकि RA में क्या होता है, एंटी सीसीपी एंटीबॉडी पॉजिटिव देखने को मिलती है, तो अपन इसके द्वारा RA का डायग्नोसिस कर सकते हैं।